दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपकी गाय भैंस दूध कम दे रही हो तो उसके बारे में बात करने वाले हैं। आज जो हम उपयोग बताने वाले हैं उसका उपयोग करके आप कम खर्च में अच्छा दूध अपनी गाय भैंस से ले सकते हैं। तो अगर आपकी गाय भैंस दूध कम दे रही है तो परेशान ना हो, आज हम आपके लिए ऐसा उपयोग लाए हैं जिसका उपयोग करके आप पहले दिन से ही अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। आज हम आपको जो उपयोग बताने वाले हैं उसको उपयोग करके आप अपने पशु का चार से पाँच किलो दूध तक आसानी से बढ़ा सकते हैं। और किसान साथियों, जो उपयोग आज मैं आपको बताने वाला हूं उस उपयोग में मात्र 10 से 15 रुपये का खर्च डेली का हमारा होने वाला है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जो बात करेंगे तो उसके बारे में बताने वाला हूँ, अपने पशु का दूध कैसे बढ़ाएँ, और हम बात करेंगे किस किस पशु को हम जो उपयोग बताने वाले हैं उसको दे सकते हैं। कुछ किसान साथियों के कमेंट रहते हैं कि ब्याने के कितने दिन बाद हमें ये देना चाहिए, ब्याए हुए पशु को दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और बात करेंगे इसकी कितनी मात्रा हमें देनी है और कब देनी है। और किसान साथियों, बात करेंगे इसका पशु पर कोई नुकसान तो नहीं होता और पशु हमारा जो है इसके देने से कितना दूध बढ़ सकता है। तो किसान साथियों, सभी के बारे में आज जानकारी देने वाले हैं, पूरी जानकारी लेके वीडियो को देखें और वीडियो हमारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पे हो तो एक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुँच सके और आप जानकारी को ले सके। तो चलिए किसान साथियों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो किसान साथियों, जो उपयोग बताने वाले हैं उसमें हमें सबसे पहले जो लेना है, हमें वो लेना है गेहूँ का दलिया। तो किसान साथी, जो हम गेहूँ होता है उस गेहूँ को हमें दलवा कर, यानी कि एक गेहूँ के आठ से दस भाग करा लेनी है। अच्छे वाले अच्छे तरीक़ा से हमें उसे दलवा के गेहूँ का दलिया ले लेना है। किसान साथियों, हमें जो दूसरी चीज़ लेनी है वो लेना है हमें गुड़, देसी गुड़ लेना है जो हमें मार्केट में आसानी से मिल जाता है, हमें वो गुड़ को लेना है। किसान साथियों, दोनों चीज़ों को लेना है। अब बात करते हैं इनको कैसे उपयोग करना है, तो उपयोग की बात कर लेते हैं। तो किसान साथियों, हमें सबसे पहले दलिया को एक दो घंटे पहले यूज करने से हमें उसे फुला देना है, यानी कि पानी में डाल देना है। पानी में डालने के जब तक वो अच्छे तरीके से फूल जाए उसके बाद हमें पानी में से निकाल देना है, यानी कि पानी से निकाल के रख देना है। उसमें जो पानी के कण हो वो आसानी से सूख जाएं, यानी कि पानी की मात्रा हमारे दलिए के अंदर ना रहे। उसके बाद हमें 300 से 400 ग्राम दलिया ले लेना है। 300 से 400 ग्राम दलिए में हमें 300 ग्राम करीब गुड़ मिक्स कर लेना है, यानी जितना दलिया लें उतना ही हमें उसमें गुड़ मिक्स कर लेना है। दोनों को आपस से मिक्स करके अच्छी तरह से मिक्स करके हमें रख लेना है। तो किसान साथियों, सबसे पहले हम आपको बता दें इसको उपयोग करने की बात, तो हमें इसे उपयोग करने से पहले अपने गाय हो या भैंस हो उसको उससे पहले ही हमें चारा दे देना है, जितना भी चारा देना हो और जितना पानी पिलाना हो उससे पहले पानी पिला दें। इसको देने के बाद ना पानी दें ना चारा दें, यानी कि दो से तीन घंटे बाद आप चारा और पानी दे सकते हैं। दो से तीन घंटे में कुछ भी नहीं देना है ताकि हमारे शरीर, हमारे पशु के शरीर में आसानी से ऑब्जर्व हो जाए। अगर आप देंगे तो हमारा पशु बीमार भी हो सकता है, इन सावधानी को रखें। तो हमें चारा जब खिला देना है, शाम के टाइम हमें अपने पशु को आठ से नौ बजे के टाइम इसे दे देना है।
तो किसान साथियों, इसे दे देना है। देने के बाद हमें और भी आगे को उपयोग जो करना है वो बताने वाला हूँ। तो किसान साथियों, अगर इसे देने की बात करें तो हमारा पशु जैसे ब्याए हुए एक महीना हो गया उसके बाद दे सकते हैं। अगर किसान साथियों हमारा पशु ब्याए तो उसके छटाव की हमें पूरी देखभाल करनी चाहिए। छटाव अगर अच्छे से करता है तो हमारा दूध, हमारा पशु दूध भी अच्छे से दे सकेगा। अगर छटाई नहीं करता है तो हमें उसके लिए टॉनिक भी देना चाहिए जो हमारे लिए मार्केट में उपलब्ध होते हैं। अगर आपको उनके बारे में जानकारी चाहिए तो कमेंट कर दें, हम अच्छे आपके टॉनिक पर वीडियो बना देंगे। किसान साथियों, तो किसान साथियों अगर इसकी देने की बात करें तो हमें ये आठ से दस दिन ही देना, आठ से दस दिन बाद हमें इसकी डोज देना बंद कर देना है। इसको देने के तुरंत बाद हमें अपनी गाय भैंस पर रिजल्ट देखने को मिलेगा, तुरंत हमारे दूध में वृद्धि होने लगेगी। अगर किसान साथियों, अगर आपके पशु का जो डेयरी पर अगर दूध ले आते हैं कम रेटों में पड़ता है तो हमें इसमें थोड़ा चीनी की मात्रा भी मिक्स कर लेनी है। चीनी की मात्रा से हमें थोड़ा जो एस एन एफ आता है उसमें थोड़ी वृद्धि हो जाएगी और हमारे रेड, रेड अच्छे रेटों में थोड़ा पड़ने लगेगा। तो किसान साथी, ये थी कुछ पॉइंट। और बात कर लें इसके नुकसान के बारे में तो किसान साथियों इसके कोई भी नुकसान नहीं है, बस हमें चारे का थोड़ा ध्यान रखना, चारे के दे, चारा देने के बाद ही हमें इसे देना है, उसके बाद नहीं हमें पानी देना है, नहीं चारा देना है। तो एक दो घंटे के बाद आप कुछ भी दे सकते हो, इसकी थोड़ी सावधानी रखनी है। अगर किसान साथियों बात करें इसके दूध बढ़ने की मात्रा, तो हम इसको अगर सात से आठ दिन देते हैं तो एक से दो लीटर हमारी गाय या भैंस दूध बढ़ सकती है और अच्छा चारा खाकर अच्छी हष्ट-पुष्ट होने लगेगी। तो किसान साथियों, इसका आप उपयोग कर सकते हैं और अपने पशु से अच्छा दूध ले सकते हैं। तो जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर किसी हमारे भाई ने इसका उपयोग किया हो तो हमें कमेंट करके बता दें ताकि और किसान भाइयों को इस पर भरोसा हो सके। तो किसान साथियों, एक बार उपयोग करके ज़रूर देखें, ये हमने अपने पशुओं पर आजमाया हुआ है और हमें अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिला है। अगर किसान साथियों, अगर मुफ्त का कैल्शियम अपने पशु में बढ़ाना चाहते हो, जैसे हमारे किसी पशु का कैल्शियम कम हो जाता है तो हमारे पास एक मुफ्त में कैल्शियम बढ़ाने का फार्मूला है। अगर आप उसके फार्मूला को जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बता दें, हम उस पर भी आपके लिए एक वीडियो बनाकर ला देंगे। तो किसान साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।